Types of test पे आते हैं, एक, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सेपरेटली आपके एग्जामिनेशन में थ्री मार्क्स में मिनिमम पूछा ही जाता है। और मैं हमेशा कहती हूँ थ्री से टू मार्क्स का जब भी क्वेश्चन डिफरेंसेस में पूछा जाए तो थ्री तो कम से कम आपको पॉइंट्स लिखने ही चाहिए। तो यही ध्यान में रखते हुए मैंने आपके लिए स्लाइड बनाई है। और टेस्ट होते क्या है, psychological test को हम कई बेसिस पे क्लासीफाई कर सकते हैं, लैंग्वेज, एडमिनिस्ट्रेशन, डिफिकल्टी लेवल। सबसे पहले समझेंगे कि लैंग्वेज के बेसिस पर टेस्ट को कैसे कैटेगराइज किया जाता है। लैंग्वेज के बेसिस पर जो टेस्ट होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं, Verbal, Non verbal और थर्ड होते हैं परफॉर्मेंस टेस्ट। ये तो अलग ही कैटेगरी होती है, बहुत आसान होती है। Verbal test में क्या होता है, वर्बल रिस्पॉन्स देना बहुत ज़रूरी होता है। वो ओरली भी हो सकता है और रिटन भी हो सकता है। ये जो टेस्ट होते हैं केवल लिटरेट्स पर ही अप्लाई किए जा सकते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है जो वर्बल रिस्पॉन्स आएगा तो उसके लिए पर्सन का सामने पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है। और इसके कुछ एग्जाम्पल हैं जो आपको ऐसे याद रखने होंगे, क्योंकि ये सब अभी तो आप यूज़ नहीं करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ में, लेकिन अपना एक पॉइंट बढ़ाने के लिए आपको ध्यान रखना होगा। Non verbal test में क्या होता है, एक इनकम्प्लीट पैटर्न हो सकता है, कोई फिगर्स हो सकती हैं जिन्हें पर्सन पढ़कर बता, देखकर बता सकता है। जैसे कि हमने पूछा, हमने ये एक एग्जाम्पल है हमारे सामने, आप बहुत आसानी से बता देंगे कि नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा। आपको पता है कि नेक्स्ट जो है यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, बॉक्स आएगा। ये यहाँ पे सिर्फ लॉजिक तो लगाना है, लेकिन उसके लिए पढ़ा होना, पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है। तो ये इलिटरेट पर भी अप्लाई किए जा सकते हैं। यहाँ जब Verbal test की बात होती है तो जो चीज़ें होती हैं जब हम लिखेंगे तो जाहिर सी बात है नॉलेज होनी ज़रूरी है, या बोल कर भी बताएंगे तो नॉलेज होनी ज़रूरी है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट रिलेटेड चीज़ें हो जाती हैं, सब्जेक्ट रिलेटेड, ठीक है। मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ, बाकी पॉइंट्स तो यही लिखने हैं आपको। नॉन वर्बल में क्या होता है, जाहिर सी बात है यहाँ पे पढ़ाई लिखाई वाला कोई इशू नहीं है, लेकिन दिमाग तो लगाना है, अब तक कॉमन सेंस तो हर कोई लगा लेता है। तो यहाँ पे culture bias रिड्यूस हो जाती है, यहाँ पे culture biased बहुत हाई होती है। अगर आप चाहें तो culture biased is high, क्योंकि अगर हमने किसी इलिटरेट पर्सन के सामने Verbal test रख दिया वो तो कभी दे ही नहीं पाएगा, ठीक है ना। तो ये उसके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है। Non verbal test एक इलिटरेट पर्सन के लिए एक मीडियम लेवल का टेस्ट होता है, क्योंकि, अ, कुछ लोग थोड़ा सा इंटेलेक्चुअली लो होते हैं तो वो ये भी सॉल्व नहीं कर पाएंगे, मैं आपको बताऊं, लेकिन जनरली लोग कर लेते हैं, ऐसा इम्पॉसिबल काम ये नहीं है। तो इस तरह की कुछ टेस्ट हैं जो आपको अगेन लर्न करने हैं, ये ध्यान में रखना है, पॉइंट बढ़ाना है तो याद रखना पड़ेगा। वैसे आप ट्वेल्थ तक आते आते ये सब कुछ यूज करेंगे, ऐसा नहीं है। अब आते हैं परफॉर्मेंस टेस्ट पर। परफॉर्मेंस टेस्ट वो टेस्ट होते हैं जो नॉन वर्बल का मैनिपुलेशन वाला पार्ट होता है। मतलब आप ये समझ लीजिए, जब मैंने ये कॉपी पर बनाया, एक कॉपी पर या एक ब्लैक बोर्ड पर ये चीजें बनाई, तो आपने भी मेरे हाथ से चौक ली और इसको बना दिया। यही काम जब मैं कार्डबोर्ड पे करूंगी, समझिएगा मेरी बात को, कि अगर मान लीजिए मैंने ये इस तरीके के जो सिंबल्स हैं उन्हें कार्डबोर्ड में बना लिया, यही नॉन वर्बल परफॉर्मेंस बन जाता है। कैसे? जब चीजें उठ के चलने लगती हैं या हम उन्हें उठ के मूवमेंट करा देते हैं, ट्रायंगल, स्टार आपके सामने बिखरे हुए हैं, ये पजल्स होती है ना, आपने पजल सॉल्व करी होंगी बचपन में, अभी भी आप करते होंगे। तो एक एक एग्जाम्पल होता है, जैसे वो आपने चूहे बिल्ली वाला देखा होगा, जिसमें कैट होती है, उसको हमें रैट के पास पहुंचाना होता है, उसको खा जाएगी। तो इस तरीके से टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होता है और हमें कैट को रैट के पास पहुंचाना होता है। ये Non verbal test का एग्जाम्पल है, कब? जब हम पेंसिल से कर रहे हैं। और एक हमारे पास परफॉर्मेंस टेस्ट का एग्जाम्पल होगा कब, जिसमें कोई फिगर होती है और वो इनकम्प्लीट होती है और हमें उसके ब्लॉक्स को अलग अलग करके दिया हुआ है। तो परफॉर्मेंस टेस्ट नॉन वर्बल का ही एक्सटेंडेड वर्जन है। फर्क इतना है कि यहाँ पे मूवमेंट नहीं होता, हमारा हाथ तो पेंसिल पे मूव करेगा लेकिन वो चीज़ उठ के मूव नहीं करेगी। परफॉर्मेंस टेस्ट में वही चीज़ ब्लॉक्स की फॉर्म में, कार्डबोर्ड्स की फॉर्म में, पजल्स की फॉर्म में, टुकड़ों की फॉर्म में हमारे सामने होगी और हम उसको मूवमेंट कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या करता है, ऑब्जेक्ट को मैनिपुलेट कर सकता है टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए। यहाँ पे केवल पेंसिल पेन का यूज करके करेगा और पिक्चर्स को, इमेजेस को कंप्लीट करेगा। तो जब कैट रैट को पकड़ेगी तो वो नॉन वर्बल टेस्ट हुआ, लेकिन जब आप उठ के कुछ चीज़ों को हाथों से मैनिपुलेट करेंगे तो ये परफॉर्मेंस टेस्ट हुआ। अब क्योंकि परफॉर्मेंस टेस्ट है तो इसमें पढ़ाई लिखाई का कोई काम नहीं है, तो हंड्रेड परसेंट इलिटरेट पे यूज़ की जा सकती है और डिफरेंट कल्चर्स पे भी की जा सकती है। भाई इसके लिए अलग-अलग कल्चर होने पर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। और इस तरीके से यहाँ पे भी कल्चर बायसनेस कम होती है, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल होती ही नहीं है, आप मान के चलिए। ये कुछ टेस्ट हैं, अगेन इन्हें लर्न कर लीजिएगा, जिसके हेल्प से आपको परफॉर्मेंस टेस्ट के बारे में और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है? कोई डाउट है तो ज़रूर क्वेश्चन पूछिएगा। आते हैं इंडिविजुअल और ग्रुप टेस्ट पर, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन के बेसिस पर है। वो लैंग्वेज के बेसिस पे थे, ये एडमिनिस्ट्रेशन के बेसिस पर है। या तो हम टेस्ट इंडिविजुअली अप्लाई करें या पूरे ग्रुप में टेस्ट दे दें। तो क्या फायदे और नुकसान होंगे? ऐसा टेस्ट इंडिविजुअल वाला एक बारी में एक ही पर्सन पर होगा, लेकिन ग्रुप टेस्ट कई पर्सन को एक साथ करेगा। अब जब एक पर्सन पे एक अप्लाई करेंगे और आपके पास दस लोग हैं और आप एक पर्सन पर एक घंटा लगा रहे हैं तो दस घंटे लग जाएंगे। जबकि यहाँ पर ग्रुप टेस्ट में क्या होगा, एक ही घंटे में दस लोग कवर हो सकते हैं। तो टाइम कंज्यूमिंग है ये, लेकिन ये टाइम ज़्यादा लेता है। ये वैसी वाली बात हो गई कि अगर हमने, अगर हम एक, एक कपड़ा धूप में पाँच मिनट में सूखता है तो दस कपड़े कितनी देर में सूखेंगे, वो भी वो भी पाँच मिनट में ही सूख जाएंगे, है ना। तो ऐसी बात हो गई कि इंडिविजुअल टेस्ट क्या है, एक पर्सन पर ही एक बार में अप्लाई होता है, ग्रुप टेस्ट कई लोगों पर होता है। यहाँ पे रैप, रैपो स्टैब्लिश करने में आपको मिलती हैं चीज़ें, आप बातचीत कर सकते हैं, फीलिंग्स, मूड्स के बारे में, एक्सप्रेशन के बारे में चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन ग्रुप में ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप कोई अपॉर्चुनिटी नहीं, आप तो पूरी क्राउड के साथ डील कर रहे हैं। It is more time consuming, ठीक है, लिख सकते हैं, पॉइंट बढ़ा सकते हैं, मोर टाइम कंज्यूमिंग है, ये लेस टाइम कंज्यूमिंग है।
ये भी आप लिख सकते हैं, लेस टाइम कंज्यूमिंग, आगे समझ ही गए होंगे। तो एक पॉइंट ये बढ़ा लीजिएगा। ये जो टेस्ट होते हैं सब्जेक्ट को ओरल और रिटन फॉर्म में आंसर लिख सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं। और ज-, ये क्या करते हैं, जनरली जो रिटन आंसर ही हो लिए जाते हैं, मल्टीपल चॉइस में कन्वर्ट किए जाते हैं। लेकिन Individual test में आप वन ऑन वन बात कर रहे हैं तो आप कुछ ओरल भी कर सकते हैं, लेकिन ग्रुप टेस्ट में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ही कवर करने पड़ते हैं। अब आते हैं डिफिकल्टी लेवल और टाइम। स्पीड टेस्ट और पावर टेस्ट, दो तरीके के टेस्ट होते हैं। स्पीड टेस्ट का मतलब ये हो गया कि आपको स्पीड बढ़ानी है, स्पीड में टेस्ट करना है, और जो डिफिकल्टी लेवल होगा वो कम होगा। डिफिकल्टी लेवल, डिफिकल्टी लेवल यानी क्वेश्चंस का, जो टेस्ट के क्वेश्चन होंगे वो डिफिकल्टी लेवल लो होगा। यहाँ पे डिफिकल्टी लेवल हाई होगा तो जो टाइम है वो ज़्यादा होगा, टाइम इज मोर। जब टाइम ज़्यादा होगा तो डिफिकल्टी लेवल भी उसका हाई हो जाएगा। दोनों चीज़ें एक डायरेक्शन में चलती हैं। Speed test, there is a time limit भी होती है। जब स्पीड है ना तो हम उसको फास्ट करेंगे, और जैसे 150, अ, डेढ़ घंटे के पेपर में, डेढ़ घंटे के पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा, अ, लेंदी हो सकते हैं, ईजी हो सकते हैं। और पावर टेस्ट का मतलब होता है कि आपको कंटेंट नॉलेज कितनी है, आप कोर कितना जानते हैं किसी टॉपिक का, कॉन्सेप्ट कितना जानते हैं, मतलब पावर कितनी है आपके पास टॉपिक की। ये और स्पीड टेस्ट में क्या होता है, आप किसी टेस्ट को कितना फास्ट कर सकते हैं, ये चीज़ें मेजर की जाती हैं। तो ये था आज का क्लास। मैंने पूरी कोशिश की कि बहुत ज़्यादा लेंदी ना करूँ इस क्लास को, पर फिर भी थोड़ा सा वीडियो आपके हिसाब से लंबा हो ही गया होगा। पर ये जो वीडियो है, ये जो एक्सप्लेनेशन है, बहुत यूजफुल है आपके लिए, और नोट्स को रिसीव करना मत भूलिएगा। यहीं पे मैं अपनी क्लास को एंड करती हूँ बिना किसी और एक्स्ट्रा बात के। तो I will see you soon, till then take care, bye bye.